दोस्तों, चाइना के अंदर रशिया ने एक ऐसा काम कर दिया है जिसे सुन के आप लोग हैरान हो जाएँगे। बेसिकली चाइना के जो एयर शो चल रहा है उसमें रशिया की तरफ से एक ऐसा प्रमोशनल वीडियो जारी किया गया जो संपूर्ण चाइना के लिए एम्बेरसिंग है। इस प्रमोशनल वीडियो में दिखाया गया है कि कैसे इंडिया के द्वारा एक रशियन मेड मिसाइलों को चाइना के वॉरशिप के खिलाफ दागा गया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से चाइना के अंदर रशिया ने चाइना को ही बेइज्जत किया और किस तरीके से रशिया के ये प्रमोशनल वीडियो चाइना के लिए एक बहुत बड़ा एम्बेरसिंग मोमेंट बन गया। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, रशिया की तरफ से Zhuhai Air Show मतलब चाइना के जुहाई शहर में आयोजित एयर शो चाइना 2022 में कई तरीके के हथियारों को भेजा गया है और रशिया के कई सारे कंपनियों के द्वारा यहाँ पे स्टॉल लगाया गया है। पर दोस्तों, ऐसे ही एक स्टॉल में एक ऐसे कंप्यूटर जनरेटेड वीडियो को जारी किया गया या फिर कहे तो कंप्यूटर जनरेटेड प्रमोशनल वीडियो को दिखाया गया जो संपूर्ण चाइना के लिए या फिर कहे तो चाइना के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक बहुत बड़ा एम्बेरसिंग मोमेंट था। इस वीडियो में दिखाया गया कि किस तरीके से रशिया के द्वारा निर्माण किया हुआ एक मिसाइल चाइनीज वॉरशिप मतलब चाइना के नेवी के जहाज को हिट कर रहा है। हालांकि दोस्तों, ये जो प्रमोशनल वीडियो है इसे जारी करने के बाद अब तक ये साफ नहीं हुआ है कि इसे लेके चाइनीज अथॉरिटी या फिर कहे तो चाइना के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई प्रतिरोध किया गया है कि नहीं। पर एक्सपर्टों का कहना है कि ये जो वीडियो है ये चाइना और रशिया के जो मिलिट्री रिलेशनशिप है उसमें जरूर दरार लाएगा। दूसरी तरफ ये भी कंफर्म नहीं हुआ कि रशिया के जो स्टॉल है इसमें चाइना के अधिकारियों के विजिट अब तक हुआ है कि नहीं। और मेरा मानना है कि रशिया के स्टॉल में अगर चाइना के अधिकारियों का विजिट होता तो ऑब्वियसली चाइना की तरफ से एक प्रोटेस्ट जारी किया जाता। जबकि दूसरी तरफ मेरा ये भी मानना है कि, कि इसका खबर फैलने के बाद शायद ही चाइना के मिलिट्री अधिकारियों के द्वारा ये स्टॉल का विजिट किया जाए। दोस्तों, चाइना के शहर जुहाई में असल में चाइना के द्वारा November 8 से लेकर November 13 के लिए इस एयर शो को शुरू किया गया है। यहाँ पे चाइना के कई तरीके के हथियारों को प्रदर्शन किया गया है, जिनमें करीबन एक डजन के आसपास ड्रोन, unmanned surface और ground vehicle, highly sophisticated और upgraded टैंक के साथ साथ infantry fighting vehicle और कई तरीके के मिलिट्री और लैंड सिस्टम शामिल है। Zhuhai Air Show को हालांकि चाइना की तरफ से एक इंटरनेशनल एयर शो का नाम दिया जाता है, लेकिन अगर देखा जाए तो यहाँ पे एग्जीबिटर और जो पार्टिसिपेंट है वो केवल मात्र चाइना के ही कुछ क्लोज तरीन एलाई देशों का है। दोस्तों, Zhuhai Air Show में चाइना की तरफ से अपने तथाकथित फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब J-20 को भी प्रदर्शित किया गया। वहीं पे दोस्तों, ये जो एयर शो है ये चाइना और रशिया दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि फिलहाल इन दोनों देशों के खिलाफ जो जियोग्राफिकल और जियोपॉलिटिकल सिचुएशन बना हुआ है उससे बाहर आने के लिए या फिर कहे तो उसमें अपने आप को स्ट्रॉन्ग दिखाने के लिए दोनों देश एक दूसरे के साथ है। और दोस्तों, ये जियोपॉलिटिकल सिचुएशन जहां पे रशिया के लिए यूक्रेन के मुद्दे को लेके बना हुआ है तो वहीं पे चाइना के लिए ताइवान मुद्दे को लेके बना हुआ है। ऐसे में दोस्तों, इस एयर शो में चाहे जो कुछ भी हो जाए दोनों देश एक दूसरे के साथ है ये जरूर दिखाया जाएगा। दोस्तों, इस एयर शो में जो प्रमोशनल वीडियो दिखाया गया वो असल में रशिया के रोसावरण एक्सपोर्ट के स्टॉल में दिखाया गया है, जो कि रशिया के state run weapon export company है और रशिया के सभी तरीके के हथियारों को इंटरनेशनल रोसावरण एक्सपोर्ट के द्वारा ही एक्सपोर्ट किया जाता है। रोसावरण एक्सपोर्ट असल में United Aircraft Corporation, United Ship Building Corporation, Almaz Antey जैसे कई तरीके के कंपनियों के हथियारों को अन्य देशों को बेचता है। और बेसिकली अगर देखा जाए तो रशिया के अंदर से अगर हथियारों को किसी देश को एक्सपोर्ट किया जाता है तो उसमें रोसावरण एक्सपोर्ट जरूर रहेगा।
हालाँकि रोसाबोरोन एक्सपोर्ट के अलावा इस एयर शो में रशिया के कई तरीके के कंपनियों के द्वारा भी अपने इंडिविजुअल स्टॉल लगाया गया है, जिनमें सुखोई मिकोयान कॉर्पोरेशन से शुरू करके और भी हथियारों को निर्माण करने वाले कंपनी शामिल है। दोस्तों रोसाबोरोन एक्सपोर्ट की तरफ़ से जो वीडियो जारी किया गया है, वो बेसिकली मिग 29 या फिर कहे तो मिग 35 फाइटर एयरक्राफ्टों को लेके है और इस वीडियो में लो ऑल्टीट्यूड से इन एयरक्राफ्टों को फ्लाई करते हुए दिखाया गया है। बेसिकली ये वीडियो एक मेरीटाइम स्ट्राइक रोल को लेके है, जहाँ पे ये दिखाया गया कि एयरक्राफ्ट के द्वारा एक K thirty one A antiship missile, एक इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग पॉड, एक air to ground glide bomb और करीबन दो short range air to air missile को कैरी किया जा रहा है। वीडियो में दिखाया गया कि ये जो एयरक्राफ्ट है, इन हथियारों को लेकर उड़ान भरने के कुछ समय के बाद एयरक्राफ्ट से एक मिसाइल को दागा जाता है और मिसाइल जाके एक वॉरशिप के ब्रिज को हिट करता है। हालाँकि दोस्तों, हैरानी का बात यह है कि जिस जहाज़ को या फिर कह दो वॉरशिप को यहाँ पे दिखाया गया है, वो चाइना के टाइप 52 डी डिस्ट्रॉयर का जैसा ही है। वीडियो में जो नरेशन दिखाया गया उसमें बताया गया कि किस तरीके से ये जो मिसाइल है, ये एयर डिफेंस को चकमा देते हुए दुश्मन के जहाज़ को ध्वस्त करता है। दोस्तों, एक्सपर्टों की तरफ़ से बताया जा रहा है कि इस वीडियो को बेसिकली इंडियन कस्टमरों को आकर्षित करने के लिए ही बनाया गया है। वीडियो के बनाने के पीछे मेन मकसद है कि इंडियन ओशन रीजन में इंडिया और चाइना के बीच में जो टेंशन बढ़ रहा है, इसमें किस तरीके से रशिया के हथियार इंडिया को मदद कर सकता है। अब दोस्तों, चाइना के अंदर चाइनीज़ एयर शो में अगर ये दिखाया जाए कि किस तरीके से Russian Missile एक इंडियन एयरक्राफ्ट या फिर कहे तो Indian Navy में इस्तेमाल होने वाले एयरक्राफ्ट के द्वारा दागा गया और वो जाके चाइना के जहाज़ को ही तबाह किया तो ऑब्वियसली ये चाइना के अंदर खलबली तो ज़रूर मचाएगा। और दोस्तों, इस वीडियो के बाद एक तरीके से चाइना के अंदर तिलमिलाहट भी मचा हुआ है और कई सारे सोशल मीडिया में ये अब दावा किया जाने लगा है कि ये जो वीडियो है, इसे असल में एक इंडियन कंपनी की तरफ़ से बनाया गया है। हालाँकि दोस्तों, ये अब तक साफ़ नहीं हुआ है कि वीडियो को कौन से इंडियन कंपनी की तरफ़ से बनाया गया है, लेकिन दोस्तों, अगर रशिया की तरफ़ से इस वीडियो को चाइनीज़ एयर शो में दिखाया जा रहा है तो ऑब्वियसली ये चाइना के अथॉरिटी के द्वारा ही दिखाया गया होगा। दोस्तों, इस वीडियो को लेकर अब एक तरीके से सोशल मीडिया में काफ़ी हलचल मचा हुआ है और वीडियो को लेकर कई तरीके के क्लेम किया जा रहा है। जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो ऐसे प्रमोशनल वीडियो बनाना कोई बड़ा बात नहीं है और रशिया के अंदर भी इस तरीके के वीडियो बन सकता है, क्योंकि रशिया सीजीआई मतलब कंप्यूटर ग्राफिक्स में भी काफ़ी आगे है और कई तरीके के CGI based animated movie Russia के अंदर बनता है। मतलब ये बात तो एक तरीके से कहा जा सकता है कि एक एनिमेटेड वीडियो बनाने के लिए रशिया कभी इंडियन कंपनी को हायर नहीं करेगा। अब दोस्तों, दूसरी तरफ़ जिस फाइटर एयरक्राफ्ट को दिखाया गया उसे लेके बताया जा रहा है कि ये इधर मिग 29 है या मिग 35 है, क्योंकि दोस्तों दोनों एयरक्राफ्ट ही दिखने में लगभग एक ही जैसा है, इसलिए ये कहा नहीं जा पा रहा है कि ये मिग 35 एयरक्राफ्ट है या मिग 29 एयरक्राफ्ट है। लेकिन अगर ये एयरक्राफ्ट पानी के ऊपर उड़ान भर रहा है और लो ऑल्टीट्यूड से उड़ान भर के दुश्मन के वॉरशिप के ऊपर हमला कर रहा है तो ऑब्वियसली ये कोई नेवल वेरिएंट एयरक्राफ्ट होगा या फिर कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट होगा। और मिग सीरीज़ के एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो यहाँ पे मिग 29 के और केयूवी एयरक्राफ्ट ही एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो कैरियर बेस्ड एयरक्राफ्ट है और इसका इस्तेमाल Indian Navy के द्वारा किया जा रहा है। और यहाँ पे अगर मिग 29 एयरक्राफ्ट के द्वारा मिसाइल को दागते हुए दुश्मन के वॉरशिप को तबाह किया गया है तो ऑब्वियसली ये मिसाइल कोई एंटीशिप मिसाइल होगा। दोस्तों, मिग 29 एयरक्राफ्टों से जिन एंटीशिप मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाता है उनमें केज थर्टी सीरीज़ के मिसाइल है और वीडियो में जिस एंटीशिप मिसाइल को दिखाया गया है वो भी केज थर्टी ए मिसाइल है। दोस्तों के एच थर्टी वन मिसाइलों को अगर देखा जाए तो इन मिसाइलों का निर्माण अस्सी के दशक में सोवियत यूनियन के जमाने में हुआ था। इसका इस्तेमाल Russia, Serbia, India, Algeria, Egypt के अलावा चाइना भी करता है। दोस्तों के एच थर्टी वन मिसाइल को असल में मीडियम रेंज के एयर टू सरफेस मिसाइल के रूप में जहां पे बनाया गया था तो वहीं पे के एच थर्टी वन ए वेरिएंट एक एंटीशिप वेरिएंट है। वजन को अगर देखा जाए तो के एच थर्टी वन ए वेरिएंट के मिसाइल का वजन करीबन 610 किलोग्राम है, जबकि इसके आकार को अगर देखा जाए तो ये 4.7 मीटर से लेकर 5.3 मीटर के दरमियान है, मतलब साढ़े पंद्रह फीट से लेकर साढ़े सत्रह फीट के दरमियान है। मिसाइल के डायमीटर 360 मिलीमीटर है, मतलब करीब करीब 14 इंच का है और इसमें आर्मर पियर्सिंग पेनिट्रेटिंग वॉरहेड के साथ साथ हाई एक्सप्लोसिव शार्प चार्ज का भी इस्तेमाल किया जाता है। के एच थर्टी वन ए सीरीज के मिसाइल करीबन 94 किलोग्राम के मतलब करीबन 207 पाउंड के वॉरहेड को कैरी कर सकता है, जबकि इसके के H thirty one P variant 87 kilogram मतलब 192 पाउंड के वॉरहेड को कैरी करता है और ये मिसाइल इंपैक्ट होने पर काम करता है, मतलब टारगेट के साथ टकराने के बाद ये मिसाइल एक्सप्लोड होता है। मिसाइल में मैन्यूवरेबिलिटी के लिए विंग्स का इस्तेमाल किया गया है और ये विंग्स का स्पैन करीब करीब 36 इंच या फिर कहे तो 914 मिलीमीटर है। ये मिसाइल लिक्विड फ्यूल से ऑपरेट होता है और इसके ऑपरेशनल रेंज मतलब के एच थर्टी वन ए मिसाइल के ऑपरेशनल रेंज मिनिमम 7.5 किलोमीटर है, जबकि इसका मैक्सिमम रेंज 70 किलोमीटर है। के एच थर्टी वन पी वेरिएंट के मैक्सिमम रेंज 110 किलोमीटर है, जबकि इसका रफ्तार को अगर देखा जाए तो के एच थर्टी वन पी वेरिएंट और ए वेरिएंट दोनों का ही रफ्तार लगभग सेम है और करीब करीब 2160 से लेकर 2520 किलोमीटर पर आवर है, मतलब करीब करीब लो ऑल्टीट्यूड में ये मिसाइल मार्क 2.7 के रफ्तार में जहां पे उड़ान भर सकता है तो वहीं पे हाई ऑल्टीट्यूड में यही रफ्तार मार्क 3.5 के आसपास है। दोस्तों के एच थर्टी वन मिसाइल के अगर गाइडेंस सिस्टमों को देखा जाए तो इसमें इंटरनल गाइडेंस सिस्टम के लिए एक्टिव रडार होमिंग का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा कुछ वेरिएंट में पैसिव रडार का भी इस्तेमाल किया गया है। लॉन्च प्लेटफॉर्म के रूप में ये जो मिसाइल है इसका इस्तेमाल Sukhoi 27 S M, Sukhoi 30 M K I, Sukhoi 25, Sukhoi 35, Sukhoi 34, MiG 29 M, Tejas aircraft, MiG 29 K, Sukhoi 24 M, MiG 31 और सुखोई 33 से किया जा सकता है। अब दोस्तों ये जो वीडियो है ये चाइना के अंदर जारी करने के मकसद क्या है इसके बारे में तो फिलहाल कोई पता नहीं चल रहा है, लेकिन संभावित रशिया की तरफ से चाइना को ह्यूमिलेट करने के लिए तो ये नहीं किया गया होगा। पर जो भी हो ये चाइना के लिए एक बहुत बड़ा ह्यूमिलेशन है, क्योंकि चाइना के लोगों के सामने एक ऐसा मिसाइल दिखाया जा रहा है जो भारत द्वारा इस्तेमाल किया जाता है और चाइना के जहाजों को तबाह कर सकता है, तो ऑब्वियसली ये चाइना के लोग जो इस स्टॉल में जाएंगे उनका एक बहुत बड़ा बेइज्जती होगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।